आपके पास realme gt 6 है, gt 6 series का कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन मैनेज कैसे कर सकते हैं, कस्टमाइज़ कैसे कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे सबसे पहले आपको लॉक स्क्रीन का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। लॉक स्क्रीन पे ना ये वाला ऑप्शन जो है ये ऑन रखेंगे ताकि आप नीचे स्वाइप डाउन करते हैं तो नोटिफिकेशन ड्रॉअर आए लॉक स्क्रीन पे। ये लॉक स्क्रीन है, ऐसे करके ये ड्रॉअर आता है ना, तो आप चाहो तो इसको बंद कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। बाकी आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन कंटेंट हाइड करने के लिए बीच वाला ऑप्शन चूज़ कर लेंगे ताकि जो भी कंटेंट हो वो शो ना करे लॉक स्क्रीन पे, चैट वगैरह हाइड रहे। इसके बाद यहाँ पे वेक स्क्रीन नोटिफिकेशन को ऑन कर देंगे और ये सारी वो एप्लीकेशन ऑन है जो लॉक स्क्रीन पे नोटिफिकेशन भेजती हैं। आप चाहो तो किसी का नोटिफिकेशन वहाँ से बंद कर सकते हैं, लॉक स्क्रीन पे शो नहीं करेगा, बाकी शो करेगा, लेकिन मैं ऑन कर दूंगी, बैक कर लूँगी। अब बारी आ जाती है बैनर की। बैनर को ऑन कर लेंगे और ये सारे बैनर वाले नोटिफिकेशन है, इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। ऐप आइकन पेजेस कैसे रखना है, नंबर्स रखने हैं सिर्फ या फिर डॉट रखने हैं या फिर नंबर और डॉट दोनों। तो नंबर और डॉट दोनों रहने दूंगी मैं। किसी को अगर हटानी है डॉट ये सब तो do not show कर देंगे तो कुछ भी शो नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पे ना मेरे को मिस कॉल वगैरह की थोड़ी दिक्कत हो जाएगी, तो इसके लिए मैं, अ, नंबर और डॉट दोनों शो कर दूंगी। अच्छा, किसी का पर्टिकुलर एक एक एप्लीकेशन से हटाना है तो don't show कर देंगे बस ऐसे करके। बाकी यहाँ पे स्टेटस बार की सेटिंग आ जाती है। यहाँ पे नोटिफिकेशन का आइकन आप सेट कर लेंगे तो आपको आइकन दिखेगा नोटिफिकेशन के। बाकी आइकन्स यहाँ पे शो कर सकते हैं, अ, स्टेटस बार के। तो ये स्टेटस बार की सेटिंग है। स्मार्ट नोटिफिकेशन हाइडिंग को ऑन कर लेंगे तो यहाँ पे फेस लॉक अगर आपका ऑन होता तो फेस लॉक वेरीफाई करके ये अपने आप एक्टिव हो जाता। बाकी यहाँ पे एनरोल का ऑप्शन इसलिए आ रहा है क्योंकि ये एक्टिव नहीं है, फेस लॉक हमारा लगा हुआ नहीं है अभी, इसलिए। तो यहाँ पे ना ये होता है, इसका मतलब ये होता है कि जब आपका फेस लॉक ये वेरीफाई करेगा तो ही आपको नोटिफिकेशन दिखाता है, अदरवाइज कोई और देखेगा आपके फ़ोन पे तो उसको नोटिफिकेशन कंटेंट दिखाएगा नहीं, बैनर वाले यहाँ से जो आते हैं। और मोर सेटिंग पे जाके आप यहाँ पे डेटा यूसेज ऑन कर सकते हैं। स्नूजिंग को मैं बंद करके रखूँगी, अदरवाइज एक ही नोटिफिकेशन बार बार आपकी स्क्रीन पे आता रहता है जब तक आप उसे पढ़ते नहीं हैं। रिड्यूस नोटिफिकेशन फीडबैक ऑन रखेंगे और बबल्स के ऑप्शन को बंद रखेंगे। एनहांस नोटिफिकेशन को ऑन कर लेंगे। व्हाट्सअप के नीचे रिप्लाई का ऑप्शन मिल जाएगा। बाकी नोटिफिकेशन हिस्ट्री मैंने ऑन की थी तो देख सकते हैं यहाँ पे जितने भी नोटिफिकेशन हैं वो सारे आपको मिल जाएंगे कल परसों के जितने भी हैं, देख सकते हैं। यहाँ से आके पढ़ लेंगे, बेशक से यहाँ से क्लियर है नोटिफिकेशन, लेकिन यहाँ पे मिल जाते हैं। तो ऐसे करके आप यहाँ पे सेटअप कर लेंगे। इसके बाद बैक कर लेना है। स्मार्ट सजेशन को ऑन रखना है।
ताकि डिलीवरी या फिर ड्राइविंग वगैरह की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, ओला राइड वगैरह की। और इसके बाद ये सारी एप्लीकेशंस हैं जिसके नोटिफिकेशन आपको मिलते हैं। ठीक है, आप इस पर क्लिक करेंगे, किसी का रिंगटोन बंद करना है तो रिंगटोन बंद कर सकते हैं। ये हो गया कस्टमाइजेशन। किसी का लॉक स्क्रीन का नोटिफिकेशन चालू करना है या बंद करना है बैनर का, तो ऐसे करके कस्टमाइज़ कर लेंगे। अब यहाँ पे नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे तो साइलेंट करना है, तो ये तो साइलेंट हो ही गया क्योंकि हमने इसको बंद कर दिया। और किसी का नोटिफिकेशन बंद करना है तो यहाँ से टोटल बंद कर सकते हैं। ऐसे करके कस्टमाइज़ कर लेंगे सारी नोटिफिकेशन के साथ आप। ठीक है, इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।